प्रश्न उनतीस, नीचे की आकृति में OE कोण AOC को समद्विभाजित करता है, OF कोण COB को समद्विभाजित करता है और OE लंब है OF पर। दिखाएं कि बिंदु AOB संरेख है। तो इस तरह इसका चित्र दिया हुआ है। कह रहा है नीचे की आकृति में OE, OE देखिए ये है OE, OE कोण AOC का समद्विभाज यानी AOC को समद्विभाजित करता है। तो OE क्या कर रहा है, कोण AOC, देखिए ये जो है ये है कोण AOC, देखिए ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये कोण है, कोण AOC, AOC। तो OE क्या कर रहा है, कोण AOC को समद्विभाजित कर रहा है, यानी ये कोण और ये कोण क्या है, बराबर है, ठीक है। अब OF जो है, OF देखिए ये जो है कोण COB को, COB यानी इस कोण को, इस कोण को, इस कोण को समद्विभाजित कर रहा है, यानी ये जो कोण है और ये कोण दोनों बराबर है, ठीक है। ये कोण ये कोण बराबर है, ये कोण ये कोण बराबर है। और OE लंब है OF पर, देखिए OE जो है OF पे लंब है, देखिए OF हो गया ये और OE हो गया ये वाला। तो OE क्या है, OF पे लंब है, यानी यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बन रहा है ये दोनों, ठीक है। ये दोनों देखिए यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बना रहा है OE OF के साथ। दिखाएं कि बिंदु AOB संरेख है, यानी AOB एक रेखा है, ये दिखाना है हमको। तो लिखेंगे सबसे पहले यहाँ पे दिया है, क्या क्या दिया है उसको लिख लेंगे। कोण AOE बराबर कोण COE, कोण AOE और कोण COE बराबर है, ठीक है। देखिए कोण AOE और कोण COE बराबर है, क्योंकि OE क्या है, समद्विभाजक है, किसका, कोण AOC का। तो कोण AOE और कोण COE दोनों बराबर हो जाएगा, ये दोनों कोण देखिए AOE और कोण COE यानी ये दोनों कोण बराबर होगा, तो इस तरह लिख लेंगे, कॉमा देंगे। उसके बाद लिखेंगे कोण COF, COF बराबर कोण BOF। तो OF क्या कर रहा है, OF जो है कोण COB, COB का समद्विभाजक है, तो ये दोनों कोण बराबर होगा, तो इसी को लिख दिए हैं कोण COF, कोण COF यानी ये जो कोण है, फिर कोण BOF, BOF यानी ये कोण, तो ये दोनों कोण बराबर है, तो इस तरह लिख लेंगे।
और फिर कॉमा देंगे, फिर दिया हुआ है कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री। अब देखिए कह रहा है कि ओ ई लंब है ओ एफ पे, ओ ई जो है ओ एफ पे लंब है, लंब का मतलब क्या हो गया कि नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है, ठीक है। तो ये दोनों कोण को जोड़ करके नब्बे डिग्री आएगा। तो कोण सी ओ ई और कोण सी ओ एफ, देखिए सी ओ ई ये कोण सी ओ ई और सी ओ एफ ये जो देखिए ये कोण सी ओ एफ, तो ये दोनों कोण नब्बे डिग्री होगा क्योंकि ओ ई जो है ओ एफ पे लंब है, तो ये दोनों कोण को जोड़ेंगे तो नब्बे डिग्री होगा। तो इस तरह लिख लेंगे, यानी ये तीनों हमको दिया हुआ है। अब यहाँ पे हम लिखेंगे, अब यहाँ लिखेंगे प्रमाण, तो प्रमाण में लिखेंगे चूंकि, चूंकि कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री, इसको हम पहला लिख लेंगे। ये दिया हुआ है हमको कोण सी ओ ई जोड़, देखिए कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री, तो कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री दिया हुआ है, इसको हम पहला लिख लेंगे। अतः कोण सी ओ ई के जगह पे लिख देंगे ए ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ के जगह पे लिख देंगे बी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री, इसको लिख लेंगे दूसरा। तो कोण सी ओ ई के जगह पे कोण ए ओ ई क्यों लिखेंगे, क्योंकि देखिए कोण ए ओ ई और कोण सी ओ ई बराबर है, ये दिया हुआ है क्योंकि समद्विभाजक है, ठीक है। तो कोण सी ओ ई की जगह पे कोण ए ओ ई लिख सकते हैं क्योंकि दोनों तो बराबर है। उसी तरह कोण सी ओ एफ बराबर कोण बी ओ एफ, तो कोण सी ओ एफ के जगह पे क्या लिख देंगे, कोण बी ओ एफ, ठीक है, क्योंकि ये दोनों कोण क्या है, बराबर है, तो इसके जगह पे ये लिख सकते हैं बराबर नब्बे डिग्री। अब दोनों को जोड़ेंगे तो लिखेंगे अतः पहला और दूसरा को जोड़ने पर, पहला और दूसरा को जोड़ने पर, तो आप पहला और दूसरा को जोड़ेंगे तो हो जाएगा कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ जोड़ कोण ए ओ ई जोड़ कोण बी ओ एफ बराबर नब्बे डिग्री जोड़ नब्बे डिग्री। तो देखिए पहला और दूसरा को जोड़ रहे हैं तो कोण सी ओ ई जोड़ कोण सी ओ एफ जोड़ कोण ए ओ ई जोड़ कोण बी ओ एफ, ये चारों को पहले जोड़ेंगे, यानी बराबर के जो बाएं तरफ है इसको पहले जोड़ लेंगे, फिर बराबर के दाएं तरफ नब्बे डिग्री जोड़ नब्बे डिग्री इधर लिख लेंगे, इस तरह लिख लेंगे। ये चारों कोण को जोड़ करके नब्बे डिग्री जोड़ नब्बे डिग्री लिख लेंगे। अब ये चारों कोण को अगर जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए कोण सी ओ ई, कोण सी ओ एफ, कोण ए ओ ई, कोण बी ओ एफ, तो ये चारों कोण कहाँ पे है, तो कोण सी ओ ई ये हो गया, कोण सी ओ एफ, सी ओ एफ ये कोण हो गया, कोण ए ओ ई, ए ओ ई ये कोण हो गया, कोण B O F, B O F ये कोण हो गया। तो अगर ये चारों कोण को जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, देखिए ये पूरा कोण बन जाएगा, ये चारों, यहाँ पे चार कोण बन रहा है इस पे ए बी पे, तो ये चारों कोण को जोड़ेंगे तो ये पूरा कोण आ जाएगा ए ओ बी, ठीक है। ये देखिए पूरा कोण आ जाएगा ए ओ बी, क्योंकि ये चारों कोण को जोड़ने पे हो जाएगा कोण ए ओ बी। तो यहाँ पे लिखेंगे ये चारों कोण को जोड़ने पे क्या लिखेंगे, कोण ए ओ बी बराबर नब्बे डिग्री जोड़ नब्बे डिग्री कितना हो गया एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कोण ए ओ बी कितना हो गया एक सौ अस्सी डिग्री, यानी ये जो कोण हो गया ए ओ बी, ए ओ बी ये हो गया एक सौ अस्सी डिग्री। तो एक सौ अस्सी डिग्री कब बनता है, एक रेखा पे बनता है, यानी एक सीधी रेखा पे बनता है, तो इसका मतलब ए ओ बी क्या है, सरेख है, ठीक है। तो, तो लिख देंगे यहाँ पे अतः, अतः बिंदु, बिंदु ए ओ बी सरेख है। बिंदु ए ओ बी क्या है, सरेख है, यानी एक रेखा में है, तो ए ओ बी एक सीधी रेखा है, तो इस तरह लिख लेंगे कि बिंदु ए ओ बी सरेख है। यही सिद्ध करना था यहाँ पे।